आखिरकार pakistan को उसके किए का सबब मिल ही गया। दरअसल चीन को समझ आ ही गया है कि pok भारत का अहम हिस्सा है। हाल ही में pakistan में हुए हमले की कवरेज के दौरान चीन के एक टीवी चैनल ने pok को भारत का हिस्सा दिखाया है। चीन के न्यूज चैनल cgtn ने चीनी दूतावास पर हुए हमले की खबर दिखा रहा था। इसी दौरान चैनल पर pakistan का नक्शा दिखाते हुए चैनल ने pok को भारत का हिस्सा दिखाया। pok को pakistan का हिस्सा दिखाने पर आपत्ति जताता रहा है, लेकिन अब चीनी टीवी चैनल ने pok को भारत का हिस्सा दिखाया है। हालांकि अभी तक चीनी सरकार की ओर से इस बारे में कोई आधिकारिक ऐलान नहीं किया गया है। बीते कुछ समय में डोकलाम जैसे कुछ मौकों को छोड़ दें तो ड्रैगन का भारत के प्रति रवैया थोड़ा नरम रहा है। चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग और पीएम narendra modi भी कई बार गर्मजोशी से मुलाकात कर चुके हैं। 28 नवंबर से 2 दिसंबर तक G20 शिखर सम्मेलन में दोनों नेता एक बार फिर मिलेंगे। संभावना जताई जा रही है कि इसी का नतीजा है कि चीन भारत की आपत्तियों पर ध्यान दे रहा है।